नमस्कार दोस्तों आपका अपने चैनल मनुझ गुपता अकैडमी में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम लोग क्लास फिफ्ट के मैट्स में प्रॉब्लम से 26 करने वाले हैं दोस्तों अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब और चैनल लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ सेर कीजिए दोस्तों अधर सब्जेक्ट के भी क्वेशन एंसर के वीडियो बना करके अपलोड किया गया है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया आप लोग वहाँ पर जा करके देख सकते हैं तो आईए अब हम लोग चालू करते हैं problem set 26 यह है problem set 26 उसमें क्या दिया गया draw and name the following angles with the help of our protector means हमको protector की help से यह 60 degree का angle draw करना है and उसका नाम देना है तो सबसे पहले किसका करते है 60 degree का करते है 60 degree का angle बनाने के लिए सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा एक line ऐसे draw कर लेते हैं यहाँ पर protector ले करके protector को कुछ इस तरीके से देखो कि यह जो point है उस point पर इस तरीके से रख देंगे और कुछ इसको इस तरीके से ऐसे scale की help से join कर देंगे यहाँ पर लिखेंगे यह है 60 degree और यहाँ पर इसके name दे दो A यहाँ पर B एंड यहाँ पर यह आ जाएगा C कुछ इस तरीके से करना है now next करते है Second में क्या बोला गया है 120 degree का बनाना है तो इसके लिए भी सबसे पहले क्या करेंगे एक line draw करेंगे Scale को रख करके protector लेंगे और protector को कुछ यहाँ पर देखो कि यह point पर इस तरीके से रखेंगे और यहाँ से count करेंगे 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 120 का पर आएगा देखो कि यह यहाँ पर आएगा यहाँ पर एक point बना लेंगे ऐसे और इसको scale की help से कुछ इस तरीके से यहाँ पर joint कर देंगे तो यह देखो कि यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा हमारा 120 degree और यहाँ पर इसका नाम दे देते हैं P यहाँ पर हो जाएगा Q and यहाँ पर हो जाएगा R इसी तरीके से करना है now next करते हैं थार्ड में किसका बनाना है 90 degree का तो 90 degree का भी बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे सबसे पहले एक line draw करेंगे scale को रख करके protector लेंगे और protector को कुछ इस तरीके से यहाँ पर रखेंगे and 90 degree कहाँ पर है देखो कि यहाँ पर है तो यहाँ पर देखो कि 90 degree पे यहाँ पर हमने point बना दिया अब protector को रख करके scale लेंगे and scale से इस point को इस line से इस तरीके से draw कर देंगे और यहाँ पर लिखेंगे यह है हमारा 90 degree इसको नाम दे देते हैं yes यहाँ पर T and यहाँ पर U yes T U 90 degree का हो गया now next करते हैं fourth में कितने का बनाना है 150 degree का तो 150 degree का बनाने के लिए भी सबसे पहले एक line draw करते हैं अब scale को रख करके protector लेंगे और protector को कुछ इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पर count करेंगे 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, and 150 150 देखो कि यहाँ पर आया है यहाँ पर यह पर यह point आ जाए अब protector को रख करके कुछ scale की help से इस तरीके से यह दोनों point को join कर देंगे देखो कि यहाँ पर point था और इसको join कर दिया और यहाँ पर नाम दे देते हैं P, यह हो जाएगा Q, and यह हो जाएगा R, और यह कितना degree है 150 degree है यहाँ पर लिखेंगे 150 degree, so friends इसी तरीके से करना था, now next करते हैं 5 में किसका बनाना है 30 degree का, यहाँ पर देखोगे सबसे पहले एक line draw करते हैं अब scale को रख करके protector लेंगे और protector को कुछ इस तरीके से रखेंगे and count करेंगे 0, 10, 20, 30, 30 कहाँ पर आता है 30 कहाँ पर आएगा देखोगे यहाँ पर आएगा 30, अब protector को रख करके यहाँ पर scale की help से कुछ इस तरीके से join कर देंगे यहाँ पर name देते हैं young and young and यहाँ पर लिखेंगे 30 degree so friends इस तरीके से करना है now next करते हैं 6 में क्या बोला गया है 165 degree 165 degree बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं एक line draw करते हैं अब यहाँ पर protector को लेंगे और यहाँ पर इस तरीके से रखेंगे 165 बोला है न तो count करो 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 160 and 70 के बीच में आएगा 65 तो यहाँ पर जाएगा यह यहाँ पर आएगा दिखोगे 160 and 170 के बीच में आएगा 165 अब protector को रख करके scale की help से कुछ इसको इस तरीके से जोइन कर देंगे और यहाँ पर लिखेंगे 165 degree यहाँ पर लिखते हैं इसका नाम देते हैं U यह वज़ाएगा V और यहाँ पर W यह वज़ाएगा 165 degree का So friends इससे तरीके से करना है ना next करते हैं Last में क्या दिया गया है 45 degree 45 degree के लिए भी हम लग सबसे पहले क्या करेंगे एक line draw करेंगे अब scale को रख करके protector लेंगे और protector को कुछ इस तरीके से रखेंगे कि यहाँ पर यह point देखो कि यहाँ पर आ जाएगा और यह है 45 degree का So दोस्तो इसी तरीके से करना था दोस्तो आज हमारा यहाँ पर problem set 26 complete हुआ दोस्तो आप लोगों को यह वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंड बॉक्स पे जरूर लिक करके बताएए और इस वीडियो को जादा से जादा लाइक कीजिए अपने friends के साथ share कीजिए ताकि उनको भी problem set 26 मिल सके और इस channel को subscribe कीजिए नमस्कार दूर्श्त